कितना बड़ा और कितना महान देश है अपना। यहाँ की मिट्टी भी सोना उगलती है और आज मैं आपसे उसी ज़मीन की बात करूंगी जो धन संपदा लाती है, जो आपके घर सोना उगलेगी। आज आपको ज़मीन की ताकत दिखाऊंगी। आज आपको मिट्टी के उपाय बताऊंगी। मिट्टी आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। आपको मिट्टी से खूबसूरत बनने का तरीका बताया जाएगा। आपको ज़मीन के शुभ अशुभ लक्षण भी बताऊंगी, जिससे आप भविष्य में वही ज़मीन खरीदें जो आपके लिए शुभ हो। और आज आपको शादी का फैशन भी बताऊंगी। आपके लिए लेटेस्ट फैशन की जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। शो में सबसे पहले आपको आज का पहला महा उपाय बताती हूँ। क्या हमेशा गुस्सा आता रहता है, कुछ भी अच्छा नहीं लगता? जिसके साथ ऐसी परेशानी है उसके ऊपर से राई मिर्ची उतार कर जला दें और उसे देखते रहें जब तक वो जल ना जाए। सारी परेशानी दूर हो जाएगी। सच बात है, हमारे देश की मिट्टी इतनी उपजाऊ है कि करोड़ों परिवारों का पेट भरती है। ये मिट्टी सिर्फ धरती से सोना नहीं उगलती है, ये मिट्टी आपको मालामाल भी बना सकती है। आपको मिट्टी की ताकत पहचाननी है, वो अचूक उपाय करने हैं जो मिट्टी को चमत्कारी बना देते हैं। आइए जानते हैं। मिट्टी मतलब जमीन, इसीलिए सबसे पहले आपको वो उपाय बताती हूँ जिससे आपके घर का सपना पूरा होगा। जिन लोगों की लाख कोशिशों के बाद भी उनकी खुद का मकान ना बन पा रहा हो, वो ये उपाय करें। हर शुक्रवार को नियम से किसी भूखे को भोजन कराएं और रविवार के दिन गाय को गुड़ खिलाएं। ऐसा रेगुलर करने से आपकी अचल संपत्ति बनेगी या पैतृक संपत्ति प्राप्त होगी। अगर संभव हो तो सुबह स्नान अच्छे से करने के बाद जो मंत्र बता रही हूँ उसका जाप करें। मंत्र बहुत आसान है, एक एक शब्द पढ़ूंगी ताकि आप नोट कर लें। मंत्र है ओम पद्मावती पद्मकुशी व्रज व्रंजापुषी प्रतिभ भवंती भवंती। मंत्र जाप के लिए घर के नॉर्थ वेस्ट कोने में मिट्टी के बर्तन में कुछ चांदी के सिक्के, गेहूं और गुड़ दबाकर कपड़े में लपेटकर फिर उसको मिट्टी के बर्तन में डालकर रख दीजिए। ऐसा करने से भी घर में धन की कमी नहीं होती। अगर सुख समृद्धि चाहते हैं तो आप पके हुए मिट्टी के घड़े को लाल रंग से रंग कर उसके मुंह पर मौली बांधकर जटा वाला नारियल रखकर बहते हुए पानी में प्रवाहित कर दें। एक मिट्टी के दिए में कच्ची धानी के तेल में लौंग डालकर हनुमान जी की आरती करें। इससे धन की प्राप्ति होती है, शनि के बुरे इफेक्ट्स खत्म होते हैं। दो मिट्टी की हांडियां खरीदें। एक हांडी में सवा किलो हरी साबुत मूंग की दाल, दूसरी में सवा किलो डलिया वाला नमक भर दें। दोनों हांडी घर में कहीं रख दें। ये उपाय बुधवार को करें, घर में धन आना शुरू हो जाएगा।
अच्छा, घर में सुख शांति के लिए मिट्टी का लाल बंदर जिसके हाथ खुले हों, घर में सूर्य की तरफ पीठ करके रख दें, यानी कि ईस्ट में रखें बट वेस्ट को फेस कर रहा हो। ऐसा कर कर रखने से घर में सुख शांति रहती है। घड़े में पानी भरकर किसी अकेले कमरे में रख दें। अगले दिन जिस घड़े का पानी कुछ कम हो जाए उसे अन्न से भरकर रोज अच्छे से पूजा करते रहें। बाकी घड़ों के पानी को घर आंगन खेत में छिड़क दें। अन्नपूर्णा देवी हमेशा प्रसन्न रहेंगी। मिट्टी की बात हो ही रही है तो जमीन की बात भी कर लेते हैं। कहीं आपके साथ तो ऐसा नहीं हुआ, जमीन आपने खरीदी लेकिन कोई पंगा हो गया, किसी ने जमीन पर कब्जा कर लिया, या फिर जमीन ही गड़बड़ निकली, या फिर जमीन आपको फली ही नहीं। अगर ऐसा है तो आपको क्या करना चाहिए, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, आइए जानते हैं। जमीन ऐसी जगह ना हो जहां गली या रास्ते का अंत होता हो। जमीन तीन रास्ते एक साथ मिलते हो वहां भी ना लें, ये अशुभ होती है। अगर जमीन खोदने पर हड्डी या फटा कपड़ा मिले तो अशुभ होता है। अगर जमीन खोदते समय खप्पर मिल जाए तो उसे बनने वाला घर कलह से भरा होता है। जमीन खरीदते समय ध्यान रहे मिट्टी का रंग कैसा भी हो लेकिन वो चिकनी होनी चाहिए, स्मूथ होनी चाहिए। जिस जमीन पर पहले कभी शमशान रहा हो वो अपशकुनी होती है। जमीन को चुनते समय ये जरूर देखें कि जमीन बंजर ना हो, उसमें कुछ ना कुछ होता हो। जमीन में एक गड्ढा खोदकर उसमें पानी भर दें। वहां से पूर्व दिशा की ओर सौ कदम चलें और लौट आएं। अगर उस गड्ढे में पानी पूरा मतलब फुल रहा है तो ये ये जो पानी अगर पूरा भरा हुआ है मतलब फुल है तो बहुत अच्छा है। अगर आधा खाली है तो ज़मीन ठीक ठाक है, और अगर पानी सूख गया तो ज़मीन के मालिक के लिए ये ज़मीन भाग्यशाली नहीं है। अपना मकान या ऑफिस या दुकान ऐसी जगह बिल्कुल भी ना बनाएं जिससे उत्तर पूर्व दिशा में ऊंचे भवन, पर्वत या पीपल का पेड़ हो। ज़मीन की मिट्टी हल्की येलोइश या सफ़ेद हो तो वो श्रेष्ठ है। अगर लाल है तो ठीक ठाक, और अगर काली मिट्टी है तो ठीक नहीं मानी जाती। ज़मीन के लिए भूमि खरीदते समय ये ध्यान रहे कि उसके उत्तर दक्षिण में तालाब या नदी ना हो, ऐसी जगह धन का नाश होता है। चलिए अब आपको आज का दूसरा महा उपाय बताती हूँ। क्या किस्मत नहीं चमक रही, हर बार धोखा दे जाती है? भाग्य चमकाने के लिए सुबह उठते ही सबसे पहले अपनी दोनों हथेलियों के दर्शन करें। ऐसा करने से दो फायदे होंगे। एक, आप हमेशा सेहतमंद रहेंगे, आपको दिन भर टेंशन नहीं होगी, और दूसरा, इससे आपका भाग्य चमक उठेगा। शादियों का सीजन चल रहा है, इसीलिए शादियों पर बात जरूर करूंगी। आज आपको शादियों के वेलवेट ऑप्शंस के बारे में बताने जा रही हूँ। ध्यान से देखिएगा, शादी में पहनेंगे तो आपकी शान बढ़ेगी।
वेलवेट ब्लाउज, रिच सिल्क और वेलवेट पहनने के लिए सर्दियां बिल्कुल सही सीजन है। आप नेट की साड़ी पहने या फिर जॉर्जेट की साड़ी, वेलवेट ब्लाउज सबके साथ अच्छा लगेगा। फुल स्लीव्स का एम्ब्रॉयडरी वाला वेलवेट ब्लाउज ना सिर्फ आपकी साड़ी बल्कि लहंगे पर भी बहुत खूबसूरत लगेगा। वेलवेट जैकेट विंटर वेडिंग के लिए बेस्ट है। जैकेट स्टाइल ब्लाउज ये आपको सर्दियों में गर्म रखता है और एलिगेंट लुक भी देता है। इसके लिए आप शॉर्ट बॉडी स्टाइल जैकेट भी पहन सकते हैं, लंबा जैकेट भी पहन सकते हैं। इसे साड़ी, लहंगा, अनारकली सूट या पेंसिल स्कर्ट पर भी पहना जा सकता है। अगर आप पियर शेप बॉडी की हैं तो लॉन्ग जैकेट पहनें। अगर आप लंबी हैं तो पेंसिल पैंट के साथ में आप नी लेंथ जैकेट वेलवेट का पहन सकती हैं या बैंड कॉलर जैकेट भी पहन सकते हैं। वेलवेट अनारकली, नेट या जॉर्जेट अनारकली वैसे तो बहुत आम है, लेकिन आप कभी वेलवेट अनारकली के बारे में आपने सोचा है? अगर नहीं तो आप सोचिए। एंटीक गोल्ड काम वाला ब्लैक वेलवेट का सूट और इसके साथ एक कंट्रास्टिंग दुपट्टा शानदार लगेगा। वेलवेट बॉडीज और नेट की कलियों वाला अनारकली भी अच्छा ऑप्शन है। इसके अलावा स्ट्रेट फिट वाले वेलवेट कुर्ते या कमीज और एम्बेलिश्ड पेंसिल स्कर्ट के बाद भी आप इसे पहन सकते हैं। वेलवेट दुपट्टा, अगर आपको वेलवेट ब्लाउज बहुत कॉमन लगता है तो आप वेलवेट दुपट्टा ट्राई करें। क्रोशिया या लेस अनारकली सूट के साथ कंट्रास्टिंग वेलवेट दुपट्टा ट्रेंडी लगेगा। शादियों का सीजन है तो आपको अब शादी के रिलेटेड कुछ मंत्र बताने जा रही हूँ, उनको जपिए। इन मंत्रों को जपने से आपकी शादी जल्द होगी। मंगलवार के दिन मंगला गौरी का व्रत करें और व्रत में जो मंत्र बताने जा रही हूँ उसका 11 माला का जाप करें। शिव मंत्र है ओम हम कामदाय वर प्रियाय नमः शिवाय। मंगला गौरी मंत्र है ह्रीम मंगले गौरी विवाह बाधाएं नाशाय स्वाहा। दोनों का ग्यारह ग्यारह माला का जाप करना है। हनुमान मंत्र है क्रौम बीजात्मा नयन्यो पातु मां वानेश्वर हम हनुमते नमः। शिव पार्वती के विवाह के चित्र को अपने घर में स्थापित करें जिसमें वो एक दूसरे के साथ वरमाला लेकर खड़े हैं। नियमित उनकी अर्चना करें और आप उनसे अपनी जल्दी शादी की प्रार्थना भी करें। शादी में आने वाली बाधाओं में एक कालसर्प योग भी है। कालसर्प दोष के निवारण के लिए नाग पंचमी के दिन शिवजी की पूजा कर चांदी के नाग नागिन का जोड़ा चढ़ाएं और एक जोड़ा चांदी का सर्प बहते जल में बहाएं। शिवजी का पूजन कर तिलक लगाएं तो भी जल्दी शादी के योग बनते हैं। इस सोमवार को शिवलिंग का जल या पंचामृत से अभिषेक करें। शीघ्र विवाह के लिए सोमवार को लड़का केसर वाला दूध से और लड़की अनार के रस से शिवजी का अभिषेक करें। आपको सोमवार को ह्रीम ह्रीम गिरिजा पत्ते शिव शंकराय ह्रीम मंत्र का जाप 108 बार करना है।
आइए अब आपको आज का तीसरा महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। क्या बार बार दुर्घटना हो जाती है? समझ नहीं आ रहा क्या हो रहा है? शुक्ल पक्ष में अमावस्या के तुरंत बाद का पहला मंगलवार आप उसको 400 ग्राम दूध को चावल से अच्छे से रब कर कर बहते पानी में डाल दीजिए, इससे नदी पोल्यूट भी नहीं होगी, मछलियों का खाना भी होगा। ये उपाय लगातार सात मंगलवार करें, दुर्घटना होनी बंद हो जाएगी। शादी की बात हो रही है तो आपको दुल्हन से जुड़ी एक रस्म के बारे में बताती हूँ। आप सब जानते हैं कि दुल्हन विदाई के समय अपने मायके के पीछे की तरफ चावल फेंकती हैं, जौ फेंकती हैं, अलग-अलग चीज़ें फेंकती हैं, लेकिन कभी आपने सोचा है कि ये रस्म क्यों निभाई जाती है, इसकी असल वजह क्या है? आइए बताती हूँ। चावल फेंकने की रस्म का मतलब ये है कि दुल्हन अपने परिवार वालों के घर के भंडार भर कर जा रही है। बेटी घर की लक्ष्मी मानी जाती है और उसकी विदाई के बाद उसके मायके में भी खुशियां बनी रहे, इसीलिए ये रस्म होती है। इसके अलावा ऐसी भी मान्यता है कि आने वाले जीवन में नए जोड़ों को संतान सुख मिले, उसके भाग्य उनका साथ दे, जीवन में खुशहाली और सुख समृद्धि बनी रहे, आगे दोनों का जीवन मंगलमय और खुशहाल रहे। ये खूबसूरत चेहरे सिर्फ ब्यूटी पार्लर और बड़े शहरों में नहीं मिलते, ये चेहरे आपको गांव में भी मिल सकते हैं, छोटे शहरों में भी मिल सकते हैं। मुझे अपने एक एक दर्शक का ध्यान रखना होता है, चाहे वो शहर का हो या गांव का हो। तो आज मैं आपको मिट्टी से खूबसूरत बनने का तरीका दिखाने जा रही हूँ।
आज हम बात करते हैं कि आपके घर के आसपास पाई जाने वाली ये मिट्टी, जिसको हम मड पैक बोलते हैं, ये कितने फ़ायदेमंद हो सकती है आपकी स्किन को ब्यूटीफाई करने के लिए। अगर आप लेते हैं और इसके अंदर कुछ ऐसा मिक्स करते हैं, कुछ ऐसा का मतलब है कि हो सकता है आपकी अगर स्किन बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेटेड है तो हो सकता है आपको एक ऑयल या मॉइस्चराइज़र मिक्स करना पड़े, और इसके साथ आप बहुत इजीली अपनी बॉडी पैक बना सकते हैं। लाइक जैसे कि आपने अपने हाथों के ऊपर या पैरों के ऊपर आपने ग्लो लाना है तो उस टाइम आपको चाहिए रहेगी थोड़ी सी मड। इस समय मड हमने छान कर यूज़ किया हुआ है, और इस मड को इस समय मिक्स करने के लिए, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा आपकी ड्राई स्किन है तो I would prefer to go with oil, otherwise you can always use rose water. थोड़ा सा आपने रोज़ वाटर लेना है। जो मुल्तानी मिट्टी होती है, ये तो हमने इस समय बिल्कुल जो soil मिट्टी है वो यूज़ करा है। मुल्तानी मिट्टी मतलब जिसको हम फुलर अर्थ भी बोलते हैं, उसका भी मड पैक आप आराम से बना सकते हैं, मुल्तानी मिट्टी या गाची। देखेंगे इसका पैक जो है बहुत सॉफ्ट होता है, बहुत ही महीन होता है, because मुल्तानी मिट्टी अपने आप में फुलर अर्थ है। फुलर अर्थ मतलब कि फूली हुई धरती। तो उसका जो ये पैक होता है, इसको आप चाहें तो ब्रश से यूज़ कर सकते हैं, चाहे आप इसको डायरेक्ट फिंगर से भी यूज़ कर सकते हैं। और इसकी थोड़ी मोटी मोटी लेयर इस तरह से आपको अपने स्किन पे लगानी है। अगर आपकी स्किन पे इस तरह के रेडनेस है या कई बार आप धूप से टैनिंग आ जाती है या पैचेस आ जाते हैं, पिगमेंटेशन आ जाती है, तो सिर्फ इतने से एरिया में भी अगर आप इसको रेगुलरली डेली बेसिस पे लगाते हैं तो आपकी स्किन अंदर से ही प्योरीफाई होना शुरू कर देती है। तो उसी तरह से इस समय हम जो यूज़ कर रहे हैं तो मुल्तानी मिट्टी का जो पैक है, जैसे इनकी नोज़ पे काफ़ी टैनिंग है, इस समय रेडनेस आया हुआ है, आप देख सकते हैं फोरहेड पे भी काफ़ी छोटे छोटे से दाने हैं, जैसे छोटे छोटे जैसे पित्त के दाने हैं या डैंड्रफ के दाने हैं। तो मुल्तानी मिट्टी को रेगुलरली इस तरह से पैक में यूज़, इस समय फिंगर क्यों यूज़ कर रही हूँ, जब आप धरती से जुड़ी कोई भी चीज़ यूज़ करते हैं तो उसको आप डायरेक्ट स्किन कांटेक्ट में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे फ़ायदा उनको भी है जिनके स्कैल्प पे या स्किन पे इस समय अप्लाई हो रहा है, और फ़ायदा आपको भी है, बिकॉज़ आपके फिंगर्स के थ्रू भी जो इसकी ठंडक है, जो इसकी गुणकारी जो लाभ है वो आपकी बॉडी तक जा रहा है। तो इस तरह से हमने फेस पर इवनली अप्लाई करना है। को आपने इवनली अपनी पूरी बॉडी के ऊपर लगाना है, जैसे अभी हम फेस पे लगा रहे हैं। और बहुत ही सस्ता उपाय है, मतलब कहते हैं ना बिल्कुल फ्री के भाव मिलने वाली चीज़ है। घर के आसपास या आपके गार्डन में या आपके टेरेस गार्डन में भी जो हम मड यूज़ करते हैं या मिट्टी यूज़ करते हैं, this is very good in cooling your skin. ये जो अब मड पैक है जिसको बनाना बहुत ही ईजी है, इसके लिए आपको थोड़ी सी मड चाहिए और मड को मिक्स करने के लिए, जैसे आपने मड लिया और मड को मिक्स करने के लिए आप कच्चा दूध ले सकते हैं। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो कच्चा दूध या मलाई को आप यूज़ कर सकते हैं। अगर स्किन ऑयली है तो आप गुलाब जल या ग्लिसरीन भी इसमें डाल सकते हैं। तो बहुत ही ईजी है इसको बनाना घर पे। इस तरह से आपने इसकी पेस्ट बनानी है। ये पेस्ट तैयार है और पेस्ट को आपने हाथों पे, पैरों पे, कोहनियों पे, घुटनों पे, जहाँ पे भी लगाना है, सिर्फ 10 मिनट तक लगाकर छोड़ना है। जैसे आप देख रहे हैं कि इनके जो नकल्स हैं ये काफ़ी डार्क हो रहे हैं, तो इन नकल्स के ऊपर अगर आप रेगुलरली मड पैक लगाते हैं, आप चाहें तो पूरे हाथ पे भी लगा सकते हैं, परंतु नकल्स के ऊपर अगर आप ट्रीट करना चाह रहे हैं तो इसका इफेक्ट बहुत जल्दी आना शुरू हो जाता है। सिमिलरली अगर आपको लगता है आपकी कोहनियाँ काफ़ी काली हो रही हैं तो इस तरह से मड पैक बनाकर आप कोहनियों पे भी रेगुलरली अगर इसको लगाते हैं और 10 मिनट बाद सिंपल आपने प्लेन पानी से इसको बस वॉश ऑफ कर देना है, सिर्फ लगाकर छोड़ना है और 10 मिनट बाद वॉश ऑफ करना है, तो आपको दिखेगा कि विद इन, अगर आप इसको रेगुलरली यूज़ कर रहे हैं तो 5 से 10 दिन के बीच में आपको जो स्किन की रंगत है निखरती हुई दिखनी शुरू हो जाएगी।
आइए अब आपको आज का चौथा महा उपाय भी बता देती हूँ। क्या घर में लक्ष्मी जी का वास है? एक लोहे के बर्तन में पानी, चीनी, दूध और घी मिला लें। इसे पीपल के पेड़ की छाया में नीचे खड़े होकर पीपल की जड़ में डालें। इसे घर में लक्ष्मी का स्थायी वास होता है। चलिए बात करते हैं आज की खास एस्ट्रो टिप की, जो कि है जमीन से जुड़ी हुई।
देखिए, कच्ची ज़मीन मतलब जो जो भूमि होती है, नॉन कंस्ट्रक्टेड जो एरिया होता है घर का या किसी भी ज़मीन का, उसको शुक्र प्लैनेट के साथ जोड़ा जाता है। वो शुक्र उसका कारक होता है। शुक्र यानी कि अच्छी मैरिड लाइफ, सुख सुविधा, pleasure, excitements, joy in life, जिसको हम जीवन का रस बोलते हैं। पहले आप देखते थे घरों में कच्ची ज़मीन ज़रूर छोड़ी जाती थी, अब ऐसा कुछ नहीं होता। आपके घर में अगर कच्ची ज़मीन नहीं है, मैं समझ सकती हूँ लैंड एक्सपेंसिव हो गया, फ्लैट्स में रहते हैं, कहाँ से कच्ची ज़मीन आएगी, कोई बात नहीं। ऐसे में कच्ची मिट्टी जो कुम्हार वाली मिट्टी होती है उसको लाकर या तो अपने घर में अपने लॉन एरिया में रखें और उस पर डेली थोड़ा थोड़ा पानी डालें, तो आपके घर में शुक्र स्थापित हो जाता है। इसको साउथ ईस्ट में करते हैं और बहुत अच्छा। अगर ये भी नहीं कर सकते, साउथ ईस्ट में खुली जगह नहीं है, कोई बात नहीं, साउथ ईस्ट में वो जो घड़े बनाने वाले होते हैं उनकी हाथ की बनी हुई कच्ची मिट्टी की माँ लक्ष्मी की मूर्ति लाकर घर में स्थापित कर दें, इससे भी शुक्र स्थापित हो जाता है। फेसबुक पर आकाश मेहरा ने हमारे साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। आकाश को अपनी नौकरी को लेकर चिंता रहती है, उनकी नौकरी कब लगेगी उसके उपाय जानना चाहते हैं। आपकी जॉब लगे इसके लिए आपको दो काम करने हैं। एक, अपने घर के ईस्ट में छोटे से इंद्रदेव को स्थापित कर देना है और अपना रिज्यूमे उनके नीचे रख देना है। दूसरी बात, अपने घर में वेस्ट और साउथ वेस्ट के बीच में आपको एक येलो कलर का बल्ब जला देना है। इन दो उपाय से आपकी जॉब जल्दी लग जाएगी, पर अगर आपने मेहनत करी होगी तो। एंटरटेनमेंट की बात बाद में, पहले आपके कल, आपके फ्यूचर की बात। क्या करें आप अपनी राशि के हिसाब से कि कल को सुधार सकें, जानिए। मेष राशि के लोग कल के दिन हो सकता है काम में मन ना लगे, दोस्त यार आ जाएं, पर काम को पूरी कंसंट्रेशन से करें। लक साथ दे रहा है आपका कल 65%। वृषभ राशि वाले लोग गणेश जी की पूजा जरूर करें, किस्मत साथ दे रही है आपका 59%। मिथुन राशि के लोग बाहर का खाना बिल्कुल ना खाएं, भाग्य साथ दे रहा है आपका 67%। कर्क राशि के लोग काम कोई भी अधूरा ना छोड़ें, लक साथ दे रहा है आपका 58%। सिंह राशि के लोग घर की साफ सफाई अच्छे से कीजिए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 70%। कन्या राशि के लोग, आप लोग कल किसी को सलाह ना दें, हो सकता है उसका काम कल उल्टा बने और आप पे परेशानी आए। लक साथ दे रहा है 72%। तुला राशि के लोग कल के दिन डॉग्स को रोटी, दूध, इस तरह से कोई भी खाने की चीज़ ज़रूर खिलाएं, भाग्य साथ दे रहा है आपका 66%। वृश्चिक राशि के लोग माता पिता की बात सुनिए, लाभ होगा, भाग्य साथ दे रहा है आपका 53%।
धनु राशि के लोग, घर के मंदिर में फूल रखिए, किस्मत साथ दे रही है आपका 64 परसेंट। मकर राशि के लोग, गरीबों को कुछ पैसे दान में दीजिए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 73 परसेंट। कुंभ राशि के लोग, सुबह देर तक बिल्कुल ना सोएं, किस्मत साथ दे रही है आपका 68 परसेंट। मीन राशि के लोग, नशे से बिल्कुल दूर रहें, भाग्य साथ दे रहा है आपका 60 परसेंट। देर नहीं करते हैं, शो के आखिर में जाने से पहले आपको बताते हैं आज का पांचवा महा उपाय। क्या बीमारी से दूर रहना चाहते हैं आप? नीम की छोटी छोटी जो कोंपल होती है उसको गुड़ और मसूर की दाल के साथ पीस कर खाने से सेहतमंद रहेंगे। आप इस उपाय से पहले किसी डॉक्टर से सलाह ले लीजिए, ऐसे ना हो डायबिटीज़ हो और गुड़ खा लें, डॉक्टर से सलाह लेकर ही खाएं। कल होगी आपकी किस्मत पर बात। अगर आपकी किस्मत अभी तक नहीं चमकी है तो कल चमक सकती है, क्योंकि कल आपको वो उम्र बताऊंगी जब भाग्योदय होता है, यानी कि जब भाग्य उदय होता है। इसलिए फ्यूचर का शो ज़रूर देखें, यानी कि कल का शो ज़रूर देखें। अब चलती हूँ, ख्याल रखिए, बाय बाय, टेक केयर।